तो डोजया बाइशा साल रहा है जिसके एंदर कईसा एलेक्टर स्कूटक आग लगी होग अब तक लगती जारी है अब तो नहीं लगरी है मगी है कि गज़में काफ सारे एलेक्टर स्कूटे मह लगी है चाहे हो नहीं प्लाप के नाम का और को यहिधिर हो गया क्या करते हैं fireproof battery वाला electric scooter launch कर दिया आप लोग देखते रहो जो नफ्रती होते हैं डिबेट है नो बजब देखते रहो आप लोगो डेड़ी वेश्य में देखते रहेगी और आपको जो नफ्रती डिबेट है वह भी नहीं दुखेगी व्योंकि आप लोग छोड़ेगो तो हो नहीं कि उसका नशा होता है नशा होता इसका कि धर्म के नामें लड़े तो मजा आएगा देहने में तो लोग उसमें कि बहुत लोग देखते है आप रहा है यहे यह दि देखते हैं अभी तो नो ऑन जो सब्सकालब दे ना क Dutch फिसका लुट अगए तो बीना किसी डियरी के स्टार्ट करते हैं वीडियो को कोई या में लगी पड़ी है यही हम तुम वह कौता प्रचान लेंगे माई कैपने पार्टी में ने पचान बात करें तो जमाने आपको बता है कि फायर प्रूफ बैट्री वाला इलेक्ट्री स्कूटर मार्केट के अंद आने वाले हैं और यह कंपनी लाने वाली है मोटर वोल्ट जिसके इलेक्ट्री स्कूटर आएगा और इसका नाम होगा M7 और इसको कंपनी ने ओर ट्रॉक्स पर गंदे दि पीस किलोग्राम का और यह जो लेक्ट्री स्कूटर है सबसे ज्यादा लोट केरिंग के सबस्क्रिप्शन के साथ आएगा मतलब आप लोगों की स्कूटर काफ ससता पड़ेगा मंत में और कंपनी दावा करते हैं कि इसके अंदर उन्होंने बैट्री लगाई है वह यह जो बैट्री है और यह जो बैट्री है फार प्रूफ है मतलब आग लेगने बाद बैट्री पर ज्यादा एफक्ट नहीं पड़ेगा मतलब सेफ रहीगी बैट्री आपके नोमली लिट्यमान के अंदर होता है कि रेक्शन मनता है तो आग तेजी से बढ़ती आती तो इसमें यह कि अधिन नहीं होगा इसपर कम्नी क्लेम मोटर वोल्ट एमसान एलेक्ट्री स्कूटर कीमत के खुला साभी नहीं हुआ इसको सिफ कंपनी तभी बतायागी जब इसको लॉंच रही है मतलब कंपनी लोगे लोग लेबल कराएगी तब बतायेगी इस कीमत तो आप मार्गिट की वीडियो है आप लोग क्यों इतना घाई में रहते हुआ तो तो ती मिडिल लगाल आपको इंफ्री मिल जाएगी सभी बात है नहीं है इंफ्री पुरी करते हो खाना पुरा खाते हो तो इंफ्री लेलो बाकि अगर आपको में लोगे डॉट को लेगे गाड़ी को लेके इस खुड़ा को लेके तो आपलो में को इंश्यागा में द्यमी पूख सकते हो मैं आपके क्यारी को 100 पेंस वाल करने पूरी पूरी कोश्चित करूँगा अगल आप लोग चाहते है कि उस क्यारी पर डिटेल लिड मना दू तो ही में पता सकते हो मैं अपनी इंफ्री जटा झाल